हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। मैं पुरुषोत्तम वर्मा आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज लगभग हमारा केला दो महीने से ऊपर हो चुका है, तो आज मैं अपने खेत में पहली खाद की बुआई कर रहा हूं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपने खेत में पहली खाद कौन सी मैं डालता हूं। तो आज सारा कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा, तो आप लोग इस समय थोड़ा देख सकते हैं। ये देखिए, ये खाद की बुआई आज मैं कर रहा हूँ। तो सारा कुछ आप लोगों को डिटेल में बताएंगे कि आज कौन सी खाद पड़ रही है। आप लोग मेरा पौधा भी देख सकते हैं किस साइज में है। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो पर, वीडियो को अंत तक देखिए, पूरा सारा कुछ आप लोगों को बताऊंगा और उसके काम भी बताऊंगा। बस।
तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग मेरा प्लाट देख रहे हैं तो इसमें काफ़ी पौधे बड़े भी हैं और काफ़ी छोटे भी हैं। जैसा कि ये दो महीने का हो चुका है तो इसमें जो बड़े वाले प्लांट हैं आज मैं उसमें खाद डालने वाला नहीं हूं, और जो प्लांट मेरे छोटे रह गए हैं आज मैं उन्हीं में खाद दूंगा। क्योंकि दोस्तों हमारा प्लांट दो महीने का हो चुका है और मैंने इसमें जो भी दिया है स्प्रे और ड्रेंचिंग के माध्यम से दिया है। तो दोस्तों अब इसके पत्ते हमें कहीं-कहीं पर पीले-पीले देखने को मिल रहे हैं, जिससे ये आभास होता है कि हमारे पौधों में कई तत्वों की कमी है। तो दोस्तों अगर हम सारे तत्वों की कमी अपने पौधे में पूर्ति करने लगें और सारे तत्व एक साथ में डालना चाहें तो ये डालना इतना ज़्यादा संभव नहीं है। तो दोस्तों हमें कुछ ऐसा करना होगा कि कोई हम ऐसी खाद लें जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा तत्व पाए जाते हों। क्योंकि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि मेनली पौधों को तीन प्रकार के तत्व देने रहते हैं, जैसे कि प्राइमरी, सेकेंडरी और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। जिसमें जो हमारे प्राइमरी तत्व होते हैं वो होते हैं एनपीके, और जो शेष बचे हुए तत्व होते हैं वो सेकेंडरी और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में आते हैं। तो दोस्तों आज मैंने जो प्रोडक्ट लिया है उसका नाम है Tracssure. दोस्तों ये Tracssure नागार्जुना कंपनी का है। तो दोस्तों हमारे पौधों में जो सेकेंडरी तत्व और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स ये तत्व होते हैं, इनकी ज़रूरत होती है। तो अगर हम अपने खेत में Tracssure का यूज कर रहे हैं तो हमें सेकेंडरी तत्व जितने भी होते हैं और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, इनकी पूर्ति हमारे खेत में हो जाती है। तो दोस्तों हमारे Tracssure में magnesium, calcium, boron, zinc, sulphur, molybdenum, इस तरीके के कई सारे सूक्ष्म तत्व और जो सेकेंडरी तत्व आते हैं वो होते हैं। तो दोस्तों अगर हम इसके साथ में एन पी के बारह बत्तीस सोलह जो आती है उसको भी यूज कर लेते हैं, इन दोनों को मिक्स करके अपने खेत में यूज करते हैं, तो आप ये मान के चलिए हमारे खेत में जो प्राइमरी, सेकेंडरी और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, सारे तत्वों की पूर्ति हमारे खेत में केवल यही दो खाद डालने से हो जाती है। तो दोस्तों क्योंकि हमारे यहाँ एन पी के अवेलेबल इस समय नहीं था, इसलिए मैं एन पी के के जगह पे यूरिया और साथ में Tracssure का इस्तेमाल अपने खेत में कर रहा हूँ।
तो दोस्तों, अगर एनपीके के साथ में हम Tracssure का यूज कर रहे हैं तो पर एकड़ लगभग 25 से 30 केजी एनपीके और साथ में 4 से 6 केजी Tracssure, इन दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप यूरिया के साथ ले रहे हैं तो पर एकड़ लगभग 25 किलो यूरिया और साथ में 4 से 6 के जी Tracssure, इस रेशियो में हम दोस्तों यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों, इसका रिजल्ट कैसा रहता है, आठ दिन बाद मैं आप लोगों को अपना प्लाट फिर से दिखाऊंगा और इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगा।
तो दोस्तों, जिन लोगों के मार्केट में ये Tracssure जहां उपलब्ध नहीं है तो वो लोग कोई दूसरी भी कंपनी का इसी तरीके का प्रोडक्ट यूज कर सकते हैं। लेकिन जो लोग Tracssure ही यूज करना चाहते हैं और उनके यहाँ अवेलेबल नहीं है तो वो लोग अमेजोन से अगर ख़रीदना चाहते हैं तो अमेजोन की जो Tracssure की लिंक है मैं उसको डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। तो जो लोग भी लेना चाहते हैं वहाँ से ख़रीद सकते हैं लिंक पे जा कर के और अपने खेत में यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग सारा कुछ कायदे से समझ गए होंगे। तो दोस्तों, जल्दी से वीडियो आप वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और जो भी लोग चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप सभी लोग बताइए कमेंट में कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा और आपके प्लांट कैसे चल रहे हैं और आपको मेरा प्लांट कैसा लगा।
तो दोस्तों, सारा कुछ आप लोग कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपके प्लाट में कोई समस्या आ रही है वो भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, इसी तरीके के नए नए वीडियो मैं अपने चैनल पर बनाता रहता हूं। जो भी अपडेट्स प्लांट की रहती हैं वो भी आप लोगों को देता रहता हूं। तो जो भी लोग इस तरीके के वीडियो देखना चाहते हैं वो लोग चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें। और मिलते हैं दोस्तों इसी तरीके के नए नए वीडियो में अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।